नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी छत्तीस size blouse cutting and stitching. तो यहाँ पे मैं आपको बहुत ही आसान और सरल तरीके से बताऊंगी ब्लाउज का हमें नाप कैसे लेना है। तो देखिए, सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा ये साड़ी का कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए, अस्तर को हमें डबल करके रखना है इस तरीके से। उसके बाद देखिए, जैसे हमारा ब्लाउज है और हम जैसे आपको बोल रहे हैं छत्तीस साइज का बनाएंगे, उससे पहले आपको जैसे ब्लाउज से नाप लेना है। तो इस तरीके से ब्लाउज को रखना है और यहाँ पे देखिए हम ऐसे करके नाप लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अठारह इंच आ रहा है। एक हमें चेस्ट का नाप लेना है और एक नाप लेना है हमें यहाँ पे लंबाई का। तो ये कितना है, साढ़े तेरह इंच। तो यहाँ पे देखिए पहले हमें अठारह इंच पे एक निशान लगाना है। उसके बाद हम यहाँ पे दो या तीन जितना भी आप चाहें, तीन इंच भी ले सकते हैं, चार इंच भी ले सकते हैं, आपको गुंजाइश लेनी है। अगर आप नए हैं तो यहाँ पे आप तीन इंच की गुंजाइश लें। मैंने यहाँ पे दो इंच की गुंजाइश ली है क्योंकि मेरा जो अस्तर है ना वो पंद्रह रुपये का लिया है हमने, छोटा है, तो उसी के हिसाब से मैंने यहाँ पे गुंजाइश ली है दो इंच। अब हम अस्तर को छोटा बड़ा करेंगे। अब जैसे हमारी साढ़े तेरह इंच लंबाई है ब्लाउज की तैयार, तो हम यहाँ पे साढ़े चौदह इंच लेंगे। उसके बाद देखिए आगे का पल्लर हमें डेढ़ इंच बड़ा लेना है। कपड़े को इस तरीके से हम डबल करेंगे। और यहाँ पे लगाएंगे हम शोल्डर का निशान। तो देखिए जैसे हम सिंपल गला बना रहे हैं तो हम यहाँ पे शोल्डर लेंगे साढ़े पाँच इंच और रुमाल लेंगे साढ़े पाँच इंच। इस तरीके से हमें चौकुटा निशान बनाना है। उसके बाद देखिए ऐसे गोलाई, यहाँ पे आधा इंच की दूरी है, चौकुटा निशान है, उसके बाद आधा इंच इस तरीके से इंची टेप को रख के भी लगा सकते हैं गोलाई। अब देखिए गले की चौड़ाई हम यहाँ पे दो इंच की रखेंगे। गले की लंबाई हम यहाँ पे छः इंच की रखेंगे। अगर आप छोटा गला बनाना चाहते हैं तो साढ़े पाँच इंच की लंबाई रख सकते हैं। तो देखिए जहाँ पे हमारा ये खुला है वहाँ पे हमें आरुमल का निशान लगाना है, जो बंद वाली साइड है वहाँ पे हमें गले का निशान लगाना है। जो भी नए लोग हैं वो इसी तरीके से निशान लगाएं। और देखिए जो भी सिलाई सीखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें।
अब देखिए जो छोटा वाला हमारा पल्लर है वो हमारा पीछे का है, जो बड़ा वाला पल्लर है वो हमारा आगे का है। क्योंकि आगे की साइड हम तीरा लगाएंगे, प्लेट डालेंगे, तो डेढ़ इंच हमने जो लंबाई में ज़्यादा लिया है तो इसलिए ज़्यादा लिया है कि जब हम प्लेटें डालेंगे, तीरा लगाएंगे तो ये छोटा हो जाएगा। तो आपको आगे का पल्लर हमेशा बड़ा लेना है। अब देखिए आगे की साइड हमें आधा इंच यहाँ पे आरुमल का इस तरीके से कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ पे तीरे का निशान लगाएंगे। तो देखिए हमारा तीरा ऊपर की साइड ना जाए तो हम यहाँ पे तेरह इंच पे इस तरीके से तीरे का निशान लगाएंगे। उसके बाद देखिए हमें एक इंच ऐसे लेना है ऊपर की साइड और इसको ऐसे। उसके बाद हम यहाँ पे टक्स का निशान लगाएंगे साढ़े नौ इंच में और जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है तो वो निकालेंगे। जैसे हमारा पीछे का पल्लर अठारह इंच था, अठारह का हम इस तरीके से आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारा नौ इंच। अब नौ इंच का हम इस तरीके से आधा करेंगे तो साढ़े चार इंच ये हो जाएगी हमारी नीचे की प्लेट। एक प्लेट हम इसी के बराबर लगा लेंगे। अब हमें ध्यान रखना है कि दो दो इंच हमारा यहाँ पे दूरी होनी चाहिए प्लेटों में, पास पास हमें प्लेट का निशान नहीं लगाना है, दो दो इंच की दूरी। यहाँ पे कैंची का कट, ये हो गया हमारा आगे का पार्ट। अब हमें बाजू निकालनी है। तो हमारे यहाँ पे कपड़े की जो लंबाई है वो साढ़े पाँच इंच है और बाजू की हमारी लंबाई है पाँच इंच और देखिए यहाँ पे जो चौड़ाई है वो साढ़े पंद्रह इंच है। तो देखिए हमें इस तरीके से कपड़े को डबल करना है। अब यहाँ पे हमारी चौड़ाई होनी चाहिए नौ इंच, क्योंकि यहाँ पे ये छोटा कपड़ा है तो हमने यहीं तक इसको डबल किया है। अब हमें कटिंग का निशान लगाना है तो हम यहाँ पे लेंगे दो इंच और इसको देखिए हमें ऐसे करके कटिंग करना है। और यहाँ पे हम एक टुकड़ा लगाएंगे।
तो यहाँ पे हमें ऐसे करके टुकड़े को जोड़ना है, उसके बाद फिर कटिंग कर लेंगे। छोटा बड़ा हो रहा है तो बाद में करेंगे। अब हमारा जो साड़ी का कपड़ा है इसको हमें डबल करके रखना है। इसमें जो लेस है वो हमारी बाजू पे आएगी। तो देखिए हमारा पीछे का है, ये आगे का, ये हमारा तीरा है। और जो भी नए लोग हैं वो ध्यान दें कि यहाँ पे मैं साड़ी का जो कपड़ा है वो थोड़ा बड़ा ही काटूंगी, क्योंकि इसी के बराबर काटेंगे फिर कपड़ा हमारा छोटा पड़ जाएगा। ये पीछे का हो गया, ये आगे का, ये तीरा। अब हमारे पास एक कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से हमें बाजू निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे लेस लगी हुई है, इसको हम निकाल लेंगे। अब देखिए जैसे हमारी ये बाजू की जितनी चौड़ाई है उतना हम कपड़े की चौड़ाई रखेंगे और थोड़ा सा हमें बड़ा ही रखना है, क्योंकि जब हम इसको जोड़ेंगे तो ये फैलेगा। तो साड़ी का जो कपड़ा है वो आपको थोड़ा बड़ा ही काटना है। देखिए यहाँ पे हमारी ये बाजू की कटिंग भी हो गई। अब हमारे पास ये कटिंग का कपड़ा है, तो एक हमें इसमें से काज वाली पट्टी निकालनी है, उसको हम डबल करके लगा लेंगे इस तरीके से। पट्टी की जो चौड़ाई है वो हमारी पाँच इंच की है।
और यहाँ पे हमने डेढ़ इंच की चौड़ाई रखी है हुक वाली पट्टी के लिए। अब हमारे पास ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें गले की पट्टी निकालनी है। कपड़े को हमें ऐसे करके तिरछा करना है। यहाँ पे हम पट्टी की चौड़ाई रखेंगे डेढ़ इंच की। अगर आपको गले में पाइपिंग लगाना नहीं आता है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें। पाइपिंग लगाने का बहुत ही आसान और सरल तरीका बताया है मैंने। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें अपने गले के लिए पट्टियाँ काटनी है और इसको हमें ऐसे करके जोड़ना है। तो ये हो गई हमारे गले की पट्टी, ये हो गई हमारी हुक की पट्टी और ये हमारी कांच की पट्टी है। ये हमारी बाजू है और ये हमारा आगे का पल्ला और ये हो गए हमारे तीरे और ये है हमारा पीछे का पल्ला। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से आपको कटिंग बताई है। अगर आप स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं, तो मैं आपको स्टिचिंग भी बताऊंगी। और भी मैंने अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग और स्टिचिंग अलग से बताई है, तो प्लीज़ आप चैनल में भी देख लें। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो लोग सिलाई सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।